Welcome to my channel. आज मैं खूबसूरत, आसान और यूनिक ये cap design लेकर आई हूँ। ये बनाना बहुत ही आसान है और इसका ऊपर आप पॉपकॉर्न लगाकर भी सजा सकते हैं और ये किसी भी बिगिनर आसानी से बना सकते हैं। देखिए ये उल्टी साइड से है और ये आप सिर की गोलाई के हिसाब से चेन लेकर बना सकते हैं, बड़े साइज और छोटे साइज। पर एक बात आपको ध्यान देना है, ये चेन आप आठ की मल्टीपल में लेना है, जो सिर का गोलाई के हिसाब से भी लेना है, फिर वो आठ की मल्टीपल में भी लेना है आपको। और ये मैं मीडियम साइज का बना रही हूँ और इसमें मैं सेवेंटी टू चेन लेकर बना रही हूँ। आज की वीडियो में मैं सिखाऊंगी आप ये खूबसूरत crochet cap किस तरह से बना सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। इस तरीके से सर्कल बनाना है, फिर सर्कल के पीछे धागा लेकर जाना है और फिर क्रोशे के सहारे से धागा खींचना है। फिर देखिए इस तरीके से आप चेन डालिए। चेन आप सिर का गोला के हिसाब से डाल सकते हैं, पर आप एट की मल्टीपल में फंदे डालना है। अर्थात आपको दो बात ध्यान देना है जो चेन डालते वक्त, एक आपका सिर का गोलाई के हिसाब से चेन डालना है और दूसरी वो चेन एट की मल्टीपल में होना चाहिए। आप भी इसी तरीके से चेन डालिए। मैं इसमें सेवेंटी टू चेन डालने वाली हूँ। देखिए अब चेन बनाने के बाद ये लास्ट में हम इसको जोड़ाई करेंगे। देखिए और फिर हम इसमें इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाएंगे और फिर आप भी एक बार एक इस तरीके से चेक करिए ये आपका चेन ठीक है या नहीं, अर्थात सीधी तरफ है कि नहीं, ये आपको देखना होता है। और फिर देखिए इसका ऊपर आपको चेन डालने है, तीन चेन डालेंगे, अर्थात इसका ऊपर हम डबल क्रोशे बना रहे हैं इसलिए तीन चेन डाल रहे हैं। और फिर देखिए एक बार इस तरीके से क्रोशे में धागे लपेटेंगे और फिर ये चेन में हम डबल क्रोशे बनाएंगे। अर्थात डबल क्रोशे बनाने के लिए एक बार इस तरीके से क्रूस में धागा लपेटने के जरूरी होता है, इसलिए हम इसी तरीके से धागा लपेटकर सारी चेन में डबल क्रोशे बना रहे हैं। आप भी इसी तरीके से सारी चेन में डबल क्रोशे बनाइए। मैं भी सारी चेन में डबल क्रोशे बनाकर दिखाऊंगी। देखिए ये मेरा लास्ट चेन है।
और फिर ये लास्ट चेन का जो ऊपर वाला चेन है इसमें हम स्लिप स्टिच लगाएंगे। अब फिर देखिए इसका ऊपर में बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट से बुनाई करती हूँ, अर्थात ये हमारा सारी टोपी बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट से बुना है। दे-, देखिए आप फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट का फर्क पहचाने। पीछे की ओर से क्रोशे डालते हुए हम सिंगल क्रोशे बुनेंगे और दो चेन। देखिए ये हमारा बैक पोस्ट से बुना है और ये फ्रंट पोस्ट से फिर डबल क्रोशे। देखिए ये पीछे की ओर से क्रोशे डालते हुए बनाएंगे बैक पोस्ट और ये अगली तरफ से क्रोशे डालते हुए बनाएंगे फ्रंट पोस्ट। ये बैक और फ्रंट बुनते हुए हम ये रो पूरी करेंगे। आप भी इसी तरीके से एक बार बैक पोस्ट से एक बार फ्रंट पोस्ट से बुनते हुए ये राउंड पूरा करिए। देखिए मैं एक बार बैक पोस्ट से और एक बार फ्रंट पोस्ट से बुनते हुए ये राउंड पूरा करती हूँ। मेरा ये राउंड पूरा हो चुका है। देखिए ये मेरा धागा है और इसका ऊपर देखिए मेरा ये चेन, और देखिए ये चेन है और चेन का ऊपर जो ऊपर का चेन है इसी में हम स्लिप स्टिच लगाएंगे। देखिए इस तरीके से यह हमारा रो टू है। अब जिसमें हम चेन बनाए थे उसी में देखिए बैक पोस्ट से आपको सिंगल क्रोशे बनाना है एक बार। देखिए इस तरीके से बैक पोस्ट से फिर एक बार सिंगल क्रोशे और फिर इसका ऊपर दो चेन, एक और ये दो, इस तरीके से बनाना है। अब फिर देखिए ये आप फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है। देखिए ये हम फ्रंट पोस्ट से बना रहे हैं और ये बैक पोस्ट से। इस राउंड में भी आपको एक बार सुल्टी और ओर से क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है और एक बार पीछे की ओर से क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है, अर्थात क्रोशे रिब डिजाइन बनना है आपको।
और जिस तरह का आपका पैटर्न है उसी तरीके से बनाना है। जो आपका ये फ्रंट पोस्ट का है इसे फ्रंट पोस्ट से बनाना है और बैक पोस्ट का बैक पोस्ट से बनाना है। इसी तरीके से आपको ये राउंड पूरा करना है। सारी इसी तरीके से बनाना है। मैं भी सारी इसी तरीके से बनाऊंगी। और ये क्रोशे बॉर्डर डिजाइन आप किसी भी क्रोशे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर है ये डिजाइन और बहुत ही फ्लेक्सिबल है। देखिए आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। और फिर देखिए ये हमारा फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे डबल क्रोशे और फिर एक बार बैक पोस्ट से, फिर एक बार फ्रंट पोस्ट से। अर्थात हम ये सारी टोपी में फ्रंट और बैक पोस्ट से बुनाई करेंगे। देखिए ये हमारा लास्ट वाला जो हम शुरू कर रहे थे वो वाला चेन है, इसका ऊपर हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाना है और फिर बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाना है एक बार, फिर दो चेन, एक और ये दो। अब फिर देखिए ये हमारा फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। ये वाला हमारा बैक पोस्ट का है, इसे हम बैक पोस्ट से बनाएंगे। फिर ये वाला फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। इसी तरीके से आपको सारी राउंड पूरी करनी है। मैं भी ये सारी राउंड पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। इस तरीके से आप भी बनाइए, एक बार फ्रंट पोस्ट से और एक बार बैक पोस्ट से। और देखिए इधर लेकर आया आना है और फिर ज्वाइन करना है। देखिए ये मैं राउंड पूरा कर चुकी हूँ, अब इसका मैं जोड़ाई में आ चुकी हूँ। देखिए ये मेरा ऊपर का जो चेन है इसी में स्लिप स्टिच लगाऊंगी, अर्थात ये मेरा ऊपर का चेन है इसी में। और देखिए आपको भी इसी तरीके से बुनना है।
फिर देखिए ये बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाना है।
फिर दो चेन, एक और ये दो। अब फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट में फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे और फिर ये बैक पोस्ट में बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे।
देखिए आपको इसी तरीके से सारी बनाते हुए ये रो अर्थात ये राउंड भी पूरी करनी है। मैं ये राउंड पूरा करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। देखिए ये मेरा अंतिम वाला जो हम चेन डाल रहे थे इसी के ऊपर आपको स्लिप स्टिच करना है अर्थात जोड़ लेना है। फिर देखिए जो हम चेन डाल रहे थे उसकी नीचे आपको इस तरीके से बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाकर दो चेन डालना है।
अब मेरा ये बॉर्डर जो पूरा हो चुका है, अब इसका ऊपर मैं डिजाइन डालने वाली हूँ। ये मैं बेबी के लिए बना रही हूँ और मैं पांच राउंड बना चुकी हूँ बॉर्डर का। और फिर देखिए ये जो फ्रंट का है इसे हम बैक पोस्ट से बनाएंगे, ये फ्रंट पोस्ट का। और फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर देखिए ये हमारा फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे, अर्थात एक दो तीन, फिर ये चौथी वाले फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। आपको भी इसी तरीके से बनाना है, फ्रंट पोस्ट में फ्रंट पोस्ट बनाते हुए बनाना है। अब फिर देखिए बैक पोस्ट से हम तीन बार बनाएंगे, एक, फिर देखिए ये फ्रंट का है, इसे भी हम बैक पोस्ट से बुनेंगे, दो और ये तीन। आपको भी इसी तरीके से बनाना है। और फिर ये
देखिए इसमें हम डबल क्रोशे बनाएंगे फ्रंट पोस्ट से दो बार। देखिए ये हम लिफ्ट के लिए बना रहे हैं, अर्थात हमारा ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अर्थात ये आठ की मल्टीपल में चलने वाले डिजाइन है। देखिए आपको इसी तरीके से बनाना है, अर्थात इसी बात रिपीट करते हुए आपको बनाना है। फिर देखिए बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक दो और ये आपको दो और ये तीन, अर्थात आपको बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाना है। अब देखिए फिर इससे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर तीन बार बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। देखिए फिर ये हमारा फ्रंट पोस्ट के है और ये हमारा आठवां वाले है, इसमें हम डिजाइन डालेंगे, अर्थात इसमें हम पत्ते बनाएंगे और एक ही फ्रंट पोस्ट में दो बार बनाना है। देखिए आपको इसी बात रिपीट करते हुए आपको सारी राउंड बनाना है। अभी इसी तरीके से बनाइए, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और फिर देखिए इधर से हम शुरू कर रहे थे और ये हमारा चेन है और ये हमारा लास्ट वाला फ्रंट पोस्ट वाला है, इसमें हम दो बार डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए इस तरीके से, अर्थात देखिए जो ये गैप है सात की मल्टीपल में है और ये जो आठवें में हम, अ, पत्ते बना रहे हैं, अर्थात आप भी इसी तरीके से बनाइए आ-, आठ की मल्टीपल चेन लेकर। देखिए ये मेरा लास्ट वाला चेन है, इसी में हम स्लिप स्टिच लगाना है और फिर बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाना है एक बार, फिर दो चेन, एक और ये दो। फिर देखिए अब ये हम बैक पोस्ट से दो बार बुनेंगे। जो हमारा बैक पोस्ट का है इसे हम बैक पोस्ट से दो बार बनाना है, एक बार और ये दो बार। अब जो देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे और ये तीन बैक पोस्ट का है, इसे हम बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो और ये तीन। आपको भी इसी तरीके से बनाना है। फिर मैं आपको काउंट करके दिखाती हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये हमारा आठ वाले है और इसमें हमारा पत्ता है, इसी में हम ये फ्रंट पोस्ट का फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे और जो बीच में होल है इसी में से हम एक बार डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में डबल क्रोशे बनाना है एक बार।
इसी तरीके से बनाना है। अब फिर देखिए जो हमारा फ्रंट पोस्ट का है ये, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। इस तरीके से बनाना है आपको। फिर देखिए बैक पोस्ट से तीन बार बनाना है, अर्थात हमारा ये बैक पोस्ट से तीन है, इसी में हम तीन बार डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनाना है। अब फिर देखिए फिर यह हमारा फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर तीन बैक पोस्ट का है, इसे हम बैक पोस्ट से बनाएंगे डबल क्रोशे। इस तरीके से बनाना है। और देखिए यह हमारा पत्ते वाला डिजाइन है, इसमें हम फ्रंट पोस्ट से इस तरीके से एक बार बनाएंगे और फिर बीच होल से एक बार बनाना है डबल क्रोशे, फिर एक चेन बनाना है और फिर इसी होल में डबल क्रोशे बनना है। और ये फ्रंट पोस्ट का है, इसमें हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। इस तरीके से आपको सारी राउंड बनाना है। आप भी इसी तरीके से सारी राउंड पूरा करिए, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। देखिए ये मेरा लास्ट वाले पत्ते वाला डिजाइन है, इसमें भी हम इस तरीके से फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे एक बार, फिर बीच होल में डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर इसी होल में डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे बनाएंगे। और देखिए ये हमारा जोड़ाई वाले चेन है और देखिए ये धागे से भी आप पहचान कर सकते हैं हमारा जोड़ाई का जो हिस्सा है वो पहचान करने के लिए। देखिए और इसका ऊपर जो चेन है इसका ऊपर का चेन में हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाएंगे। देखिए और फिर बैक पोस्ट से क्रोशे डालते हुए एक सिंगल क्रोशे बनाना है। जहाँ हम चेन बना रहे थे उसी में फिर इधर सिंगल क्रोशे बनाकर दो चेन डालेंगे। देखिए इस तरीके से बनाना है। देखिए ये हमारा बैक पोस्ट है, हम बैक पोस्ट से इस तरीके से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो में।
फिर ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। आप भी इसी तरीके से बनाना है। फिर देखिए बैक पोस्ट से बनाना है, तीन बार डबल क्रोशे, एक बार, दो बार और तीन बार। देखिए अब फिर हमारा ये पत्ते वाला डिजाइन आ रहा है। देखिए ये फ्रंट पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है, दो बार, एक बार और ये दो बार। बीच का होल में से क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है एक बार, फिर एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है। फिर देखिए जो दो फ्रंट पोस्ट का है इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे, एक और ये दो बार। देखिए अब आपको सारी इसी तरीके से बनाना है पूरी राउंड। फिर देखिए एक और दो और ये तीन, तीन बार आपको बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनना है और फिर एक बार आपको फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है। फिर तीन बार बैक पोस्ट से डबल क्रोशे, एक, दो और ये तीन। अब फिर देखिए ये जो पत्ते वाला डिजाइन है, एक, दो बार फ्रंट पोस्ट से और जो बीच में होल है इसी में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है। फिर देखिए एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में क्रोशे डालकर एक बार डबल क्रोशे बनाना है। फिर देखिए ये दो फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो।
आपको इसी बात रिपीट करते हुए ये राउंड पूरी करनी। मैं भी ये राउंड पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए ये मेरा लास्ट वाला है और एक बार मैं फ्रंट पोस्ट से बुन रही हूँ और ये दो बार, अर्थात दो बार फ्रंट पोस्ट से बुनना है। फिर आपको ये बीच होल में से डबल क्रोशे बनाना है, फिर एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में आपको डबल क्रोशे बनाना है। फिर दो फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। आप भी इसी तरीके से बनाइए। सारी आपको इसी तरीके से बनाना है। जो हम इधर जुड़ाई कर रहे थे उसी के ऊपर का चेन में हम स्लिप स्टिच लगाएंगे। देखिए यह ऊपर का चेन है और इसी में हम स्लिप स्टिच लगा रहे हैं। और इसी स्लिप स्टिच के नीचे से क्रोशे डालकर देखिए इस तरीके से नीचे से क्रोशे डालकर सिंगल क्रोशे बनाना है एक बार, फिर दो चेन बनाना है, एक और ये दो। और फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको दो बार बुनना है डबल क्रोशे, एक बार और ये दो बार। और फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर तीन बार बैक पोस्ट से बनाएंगे डबल क्रोशे, एक दो और ये तीन। तीन बार डबल क्रोशे बनाने के बाद ये हमारा पत्ते वाला शेप आ जाता है। अब फिर इसमें हम बुनाई बुनेंगे पत्ते वाले में। तीन बार हम फ्रंट पोस्ट से बुनेंगे डबल क्रोशे, एक दो और ये तीन। तीन बार आपको डबल क्रोशे बुनना है। और फिर जो बीच का होल है इसी में से क्रोशे डालकर एक बार डबल क्रोशे बनना है, फिर एक चेन बनाना है, सॉरी एक चेन बनाना है और फिर इसी होल में क्रोशे डालकर एक बार डबल क्रोशे बनना है। फिर देखिए तीन बार आपको फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनना है, एक दो और ये तीन।
देखिए इसी तरीके से आपको ये राउंड बुनना है। मैं भी ये राउंड पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बुनना है। ये राउंड भी मैं पूरी कर चुकी हूँ। और ये मेरा ये चेन है और ये चेन का जो ऊपर का चेन है इसी में मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ। देखिए अब फिर बैक पोस्ट से एक बार क्रोशे डालकर सिंगल क्रोशे बनाएंगे, फिर दो चेन बनाना है, एक और ये दो। ये दो फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो। फिर देखिए इस तरीके से तीन बार बुनने के बाद ये हमारा फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर तीन हमारा बैक पोस्ट का है, इसे हम बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनाना है। और देखिए ये हमारा पत्ते वाला डिजाइन है, हम तीन बार फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। और फिर देखिए जो बीच का होल है में इसी में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है एक बार, फिर एक चेन, फिर इसी होल में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे, और फिर तीन बार आपको फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है, एक, दो, तीन। ये राउंड आपको इसी तरीके से बुनना है। मैं भी ये राउंड पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। देखिए इसी तरीके से बनाते हुए मैं ये जो चेन वाला है इसी में आ चुकी हूँ। चेन के ऊपर मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ और देखिए इसका नीचे में इस तरीके से एक बार सिंगल क्रोशे बनाएंगे बैक पोस्ट से, फिर दो चेन बनाना है। फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है, एक और ये दो। और फिर देखिए फ्रंट पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है। जो हम ये फ्रंट पोस्ट का है इसी में फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रहे हैं। अब देखिए जो तीन बैक पोस्ट का है इसी में हम बैक पोस्ट से तीन बार एक एक करते हुए डबल क्रोशे बनाएंगे। और फिर देखिए ये पत्ते वाला डिजाइन आ रहा है, इसमें हम चार बार फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे, एक बार डबल क्रोशे फ्रंट पोस्ट से, और ये दो बार, तीन बार और ये चार बार। और फिर देखिए ये बीच होल में से क्रोशे डालकर एक बार डबल क्रोशे, फिर एक चेन, इसी होल में क्रोशे डालकर फिर डबल क्रोशे और फिर चार बार आपको फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है। एक, दो, तीन और ये चार। अब फिर आपको देखिए इस तरीके से बनाना है। और फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको तीन बार डबल क्रोशे बनाना है, एक, दो, तीन। और फिर फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे, फिर बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे, एक, दो और ये तीन।
और फिर देखिए ये पत्ते वाला डिजाइन आ रहा है, इसी में चार बार फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए फिर ये बीच का होल है, इसी में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाएंगे, एक चेन बनाएंगे, फिर इसी होल में फिर एक बार डबल क्रोशे बनाएंगे। अब फिर देखिए फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे, दो बार डबल क्रोशे और तीन बार डबल क्रोशे और ये चार बार, अर्थात चार बार हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रहे हैं। ये राउंड आपको इसी तरीके से बनाते हुए पूरी करनी है। मैं भी पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये मेरा चेन है, इसी में मैं स्लिप स्टिच लगाऊंगी और फिर बैक पोस्ट से एक बार सिंगल क्रोशे बनाऊंगी और फिर दो चेन, एक और ये दो। अब फिर देखिए बैक पोस्ट का हमारा दो है, इसी में हम बैक पोस्ट से दो बार डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसी में हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर देखिए बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाना है, अर्थात हमारा बैक पोस्ट का तीन है, इस एक एक करते हुए डबल क्रोशे बना रहे हैं शुरू से अभी तक। आपको भी इसी तरीके से बनाना है। अब देखिए पत्ते में दो फ्रंट पोस्ट में एक साथ दो का एक बुनेंगे, देखिए इस तरीके से। फिर बाकी में हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे और फिर लास्ट में हम दो चेन में एक साथ डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए अभी हम सारी चेन में फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रहे हैं।
आपको भी इसी तरीके से बनाना है और फिर ये पत्ते का घटाई करते हुए आपको पत्ते बनाना है। देखिए, और फिर ये अंतिम में हमारा दो फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम एक साथ दो का एक बुनेंगे। देखिए इस तरीके से पत्ते घटाना है। सारी पत्ते में आपको इसी तरीके से घटाई करना है। ये राउंड में आप भी इसी तरीके से घटाई करिए, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से घटाई करना है। और देखिए मैं ये लास्ट के डिजाइन में हूँ पत्ते पत्ते का। और देखिए फिर दो एक साथ दो का एक बुनेंगे और बीच का में हम सारी फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। जो बीच का डिजाइन है इसमें आपको भी सारी इसी तरीके से बनाना है। और देखिए जो लास्ट का दो है इसमें एक साथ दो का एक बुनाई करेंगे फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे। और फिर देखिए ये चेन में है, चेन के ऊपर में स्लिप स्टिच लगा रही हूँ, अर्थात ऊपर के जो चेन है उसी में। फिर मैं ये फ्रंट पोस्ट से सिंगल क्रोशे बना रही हूँ और फिर दो चेन। आपको भी इसी तरीके से बनाना। देखिए इसमें हमारा दो बैक पोस्ट का है, इसी में हम बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो। और फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसी में हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर बैक पोस्ट का तीन है, हम इसी में बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। आप भी इसी तरीके से बनाइए। अब फिर देखिए हम पत्ते का घटाई करने वाले हैं। देखिए आपको पत्ते का घटाई किस तरीके से करना है। देखिए ये दो एक साथ बुनना है, पर आपको पर हम क्रोशे से लूप निकालेंगे नहीं, फिर आप दूसरी में बुनना है, फिर तीन लूप से एक, एक ही साथ बुनना है। फिर फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है।
फिर देखिए दो बार फ्रंट पोस्ट से बनाने के बाद इसमें हम इस तरीके से बुनेंगे, फिर क्रोशे में लूप निकाल लेंगे नहीं, फिर दूसरी में बुनेंगे दो का एक, फिर क्रोशे में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ बनाएंगे। आपको सारी पत्ते में इसी तरीके से कटाई करना है और जो बीच में आपको जिस तरीके से शुरू से बना रहे थे डिजाइन डालने के बाद आप उसी तरीके से बुनना है। जो बीच का सात फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट का डिजाइन है, आप इसी तरीके से बनाइए। देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे और ये बैक पोस्ट का है, इसमें हम बैक पोस्ट से बनाएंगे। जो आपका डिजाइन है उसी तरीके से बनाना है। और देखिए ये जो पत्ते हैं इसमें दो एक साथ बुनना है, पर क्रोशे से लूप निकालेंगे नहीं, फिर दूसरी में बुनेंगे और तीन लूप एक साथ निकालना है। और फिर देखिए बाकी में हम दो बार बुनेंगे डबल क्रोशे, फिर देखिए क्रोशे से लूप निकालना नहीं है, फिर दो एक साथ बुनना है, तीनों लूप से एक साथ इस तरीके से बनाना है। आप सारी इसी तरीके से बनाइए पत्ते में, और जो बीच में है जिस तरीके से आप बना रहे हैं उसी तरीके से बनाइए। देखिए ये हमारा जोड़ाई वाला है और देखिए इसमें हमारा चेन है, ये ऊपर के चेन में हम स्लिप स्टिच लगाएंगे। देखिए इस तरीके से। अब फिर देखिए इसी की नीचे से क्रोशे डालकर आपको फ्रंट पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाना है और फिर दो चेन, एक और ये दो। अब फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है दो बार। और फिर देखिए फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे बनाना है, फिर बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है।
तीन बार, दो और ये तीन। और फिर देखिए ये पत्ते में हम फिर घटाई करेंगे दो, एक साथ फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, पर क्रोशे से लूप निकालेंगे नहीं, फिर दूसरी में बुनेंगे। अब देखिए क्रोशे में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ बुनेंगे। फिर देखिए इसी में हम इस तरीके से दो लूप बनाएंगे क्रोशे में और फिर दो एक साथ बुनेंगे। अब हमारे पास क्रोशे में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ इस तरीके से बनाएंगे। सारी आपको इसी तरीके से बनाते हुए जाना है। आप भी इसी तरीके से बनाइए सारी पत्ते में। और बाकी का डिजाइन में आप डिजाइन जिस तरह का है उसी तरीके से बुनाई बुनना है आपको। मैं भी ये राउंड इसी तरीके से बुनाई करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए मैं पत्ते के कटाई कर रही हूँ और ये मेरा लास्ट वाला पत्ते है, इसमें भी मैं दो एक साथ बनाऊंगी, पर क्रोशे से लूप निकालेंगे नहीं, फिर दूसरी में बनाएंगे और क्रोशे में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ बनाएंगे। फिर देखिए इस तरीके से बनाएंगे, पर क्रोशे से लूप निकालना नहीं है, अर्थात निकालेंगे नहीं, फिर दो एक साथ बनाएंगे, फिर तीनों में लूप से एक साथ निकालना है। देखिए इस तरीके से बनाना है आपको भी, आप भी इसी तरीके से बनाइए। देखिए ये मेरा जोड़ाई वाला है, आप ये धागे से भी परेशान कर सकते हैं। और इसका ऊपर हम चेन डाल रहे हैं, ये चेन के ऊपर का चेन में हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाएंगे। फिर देखिए आपको फ्रंट पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाना है, फिर दो चेन, एक दो। अर्थात आप छोटे बच्चे के लिए बनाना चाहते हो तो जिस तरीके से मैं ये cap का, अ, पत्ते बनाने के बाद घटाई कर रही हूँ उसी तरीके से घटाई कर सकते हैं।
पर मैं ये बड़ा साइज का बना रही हूँ। और फिर देखिए दो बैक पोस्ट से बुनने के बाद मैं दूसरी पत्ते फिर बनाऊंगी। देखिए ये मेरा फ्रंट पोस्ट का है, इसी में मैं दो बार फ्रंट पोस्ट से बनाऊंगी, एक और ये दो बार डबल क्रोशे फ्रंट पोस्ट से बना रही हूँ।
आप भी बड़े साइज का जो बना रहे हैं cap उसी में इसी तरीके से बनाइए और छोटा साइज का बना रहे हैं तो आप इसका ऊपर घटाई करिए। जिस तरीके से मैं दो पत्ते बनाने के बाद घटाई कर रही हूँ उसी तरीके से घटाई करिए। देखिए मैं फिर बैक पोस्ट से बना रही हूँ तीन बार डबल क्रोशे। फिर देखिए ये जो पत्ते हैं ये तीन का एक बुनेंगे। अब इस तरीके से फ्रंट पोस्ट से तीन का एक बुनाई बुनना है और फिर बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाना है। अर्थात डिजाइन जिस तरह का है उसी तरीके से तीन बार बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। जो ये फ्रंट पोस्ट का है ये इसी में हम फिर फ्रंट पोस्ट से दो बार एक ही में डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर देखिए बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरीके से बनाना है। जो हमारा बैक पोस्ट का है इसे हम बैक पोस्ट से बना रहे हैं। और देखिए ये जो पत्ते हैं इसी में हम तीन का एक फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रहे हैं। देखिए आपको इसी तरीके से ये राउंड में बनाना है। और आप छोटे बच्चे के लिए बना रहे हो, तीन साल के लिए बच्चे के लिए, तो इसका ऊपर जिस तरीके से मैं घटाई कर रही हूँ उसी तरीके से घटाई करिए और आपको दूसरा पत्ते बनाने का ज़रूरत नहीं है। सारी आपको इसी तरीके से बनाना है यदि आप बड़े साइज का cap बनाना चाहते हो तो।
मैं ये बच्चे का साइज जो मीडियम है वो वाले बना रही हूँ, इसलिए मैं इसका ऊपर फिर दूसरी वाले पत्ते भी बना रही हूँ। देखिए आपको इसी तरीके से बनाते हुए मैं ये जोड़ाई में आ चुकी हूँ। जो मेरा ऊपर का चेन है मैं इसमें स्लिप स्टिच लगाऊंगी। देखिए फिर मैं बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाऊंगी एक बार, फिर दो चेन। फिर देखिए जो मेरा बैक पोस्ट का है इसी में मैं बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाऊंगी दो बार। और फिर देखिए ये हमारा डिजाइन है जो पत्ते वाला डिजाइन इधर से फिर शुरू हो रहा है। और फिर देखिए एक बार फ्रंट पोस्ट से और बीच होल में से फिर एक बार हम डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर इसी होल में हम डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर देखिए फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए फिर तीन हमारा बैक पोस्ट का है, इसे हम बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाएंगे एक एक करते हुए। जिस तरह का हमारा डिजाइन है उसी तरीके से मैं बना रही हूँ। पर ये पत्ते वाले हैं, अब पत्ते वाले में मैं फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रही हूँ। आपको ये राउंड इसी तरीके से बनाना है। फिर देखिए बैक पोस्ट से हम डबल क्रोशे बनाएंगे तीन बार और फिर ये पत्ते वाले हैं इसमें फ्रंट पोस्ट से बुनना है एक बार और फिर बीच होल से बुनना है एक बार और फिर एक चेन बनाना है। फिर इसी होल में आपको डबल क्रोशे बनाना है और फिर फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है। देखिए इस तरीके से ये राउंड पूरी करिए। और फिर देखिए पूरी करने के बाद मैं ये लास्ट डिजाइन में आ रही हूँ पत्ते का। देखिए फ्रंट पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है एक दो और ये तीन। बैक पोस्ट से डबल क्रोशे और फिर ये पत्ते में फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे। फिर आपको ये चेन के ऊपर का चेन में आपको स्लिप स्टिच करना है। फिर एक बार आपको सिंगल क्रोशे बनाना है, फिर दो चेन। देखिए फिर बैक पोस्ट से दो चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे। बैक पोस्ट से। और फिर देखिए इधर हमारा पत्ते वाला डिजाइन है और फिर फ्रंट पोस्ट से दो बार डबल क्रोशे बनाएंगे। और फिर इसका होल है पत्ते में और इसी होल में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर एक चेन बनाएंगे, इसी होल में क्रोशे डालकर फिर आपको एक डबल क्रोशे बनाना है। फिर देखिए फ्रंट पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बुनना है दो बार, एक और ये दो। अब फिर देखिए आपको बैक पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाना है। देखिए एक, दो और ये तीन। फिर फ्रंट पोस्ट से जो पत्ते हैं, पत्ते का जो डिजाइन था उसी में हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे।
देखिए और मेरा लास्ट वाला पत्ते वाला डिजाइन है, इसमें भी मैं इस तरीके से फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाऊंगी। अब फिर देखिए ये मेरा जोड़ाई वाले जो ऊपर का चेन है इसमें मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ और स्लिप स्टिच लगाने के बाद मैं सिंगल क्रोशे बनाऊंगी एक बार इस तरीके से, फिर एक दो चेन। और फिर देखिए बैक पोस्ट से मैं दो बार डबल क्रोशे बनाऊंगी, एक और ये दो।
और फिर देखिए आपको ये पत्ते में फ्रंट पोस्ट से तीन बार डबल क्रोशे बनाना है, दो और ये तीन। फिर बीच होल में से डबल क्रोशे बनाना है, फिर एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में आपको डबल क्रोशे बनाना है। फिर फ्रंट पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है तीन बार, एक, दो और तीन। देखिए इस तरीके से बनाना है। फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको तीन बार डबल क्रोशे बनाना है। इस तरीके से बैक पोस्ट से तीन बार बनाने के बाद ये फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे बनाएंगे। आपको इसी बात रिपीट करते हुए ये राउंड पूरी करनी है और मैं भी ये राउंड पूरी करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से जोड़ाई करना है। देखिए ये मेरा चेन वाला है और देखिए ये धागे से भी आप पहचान कर सकते हैं किधर जोड़ाई करना है। देखिए ये मेरा चेन है और चेन का ऊपर का चेन में मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ और स्लिप स्टिच लगाने के बाद मैं बैक पोस्ट से एक बार सिंगल क्रोशे बनाऊंगी। ये बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे, फिर दो चेन। फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको दो बार डबल क्रोशे बुनना है। फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट से आपको चार बार डबल क्रोशे बनाना है, दो, तीन और ये चार।
फिर ये होल में से क्रोशे डालकर बनाना है सिंगल क्रोशे, फिर एक चेन बनाना है, फिर इसी होल में क्रोशे डालकर डबल क्रोशे बनाना है। फिर देखिए चार बार आपको फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाना है, एक दो तीन और ये चार। अब आपको सारी पत्ते में इसी तरीके से बनाना है और बीच का डिजाइन में जिस तरह का आपका डिजाइन है उसी तरीके से बनाना है। मैं इसी तरीके से ये राउंड पूरी करती हूँ। देखिए ये मैं राउंड पूरी कर चुकी हूँ। देखिए इसका ऊपर मेरा चेन है। अब ऊपर का चेन में मैं स्लिप स्टिच लगाऊंगी और फिर देखिए जो फ्रंट पोस्ट से मैं क्रोशे डालकर सिंगल क्रोशे बनाऊंगी, फिर दो चेन। और फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको डबल क्रोशे बनाना है दो बार।
देखिए अब हम ये पत्ते का घटाई करना है कि घटाई किस तरीके से करना है। देखिए देखिए ये दो एक साथ दो का एक बुनना है फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे, फिर बीच का हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे और फिर लास्ट का दो चेन है उसी में हम दो का एक बुनेंगे फ्रंट पोस्ट से। आप भी इसी तरीके से बनाइए। अब देखिए इसमें भी मैं फ्रंट पोस्ट से बना रही हूँ और देखिए ये दो में फ्रंट पोस्ट से मैं दो का एक बुनूंगी डबल क्रोशे। इस तरीके से पत्ते का घटाई करना है आपको। ये राउंड आप इसी तरीके से घटाई करके पूरी करिए। मैं भी इसी तरीके से घटाई करती हूँ। सिर्फ आपको पत्ते में घटाई करना है और आपको जिस तरह का डिजाइन है उसी तरीके से बनाना है। देखिए जिधर हमारा ये धागे है और इसका ऊपर चेन है उधर मैं आ चुकी हूँ। और फिर देखिए इसका ऊपर का चेन में आपको स्लिप स्टिच लगाना है।
और फिर बैक पोस्ट से आपको सिंगल क्रोशे बनाना है। फिर दो चेन बनाना है, एक और ये दो। देखिए बैक पोस्ट से आपको दो बार डबल क्रोशे बनाना है, एक और ये दो। अब फिर देखिए हम पत्ते का घटाई करेंगे, ये दो एक साथ बुनना है, पर क्रोशे से लूप निकाल लेंगे नहीं, और फिर दूसरी में बुनेंगे और फिर तीनों लूप एक साथ बुनेंगे। फिर देखिए अब देखिए हम ये बीच का दो फ्रंट पोस्ट का, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए इधर हमारा तीन है, ये एक बुनेंगे, पर क्रोशे से लूप निकालना नहीं है। अब फिर देखिए दो एक साथ बुनेंगे, तीनों लूप में एक साथ बुनेंगे। इस तरीके से बुनाई करना है और पत्ते का शेप देना है आपको। सारी पत्ते में आप इसी तरीके से घटाई करते हुए बुनिए। ये राउंड में मैं भी इसी तरीके से बुनती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अब देखिए फिर ये मेरा पुराना पत्ते वाला डिजाइन का है, इसमें मैं फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बना रही हूँ। और देखिए ये मेरा चेन वाला है और फिर इसी चेन का ऊपर का जो चेन है इसी में मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ शुरू से अभी तक। फिर बैक पोस्ट से मैं सिंगल क्रोशे बनाऊंगी एक बार, फिर दो चेन। फिर देखिए अब फिर हम ये पत्ते का शेप देने के लिए फिर घटाई करेंगे पत्ते में। देखिए बैक पोस्ट से हम दो डिजाइन में एक एक करते हुए बैक पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरीके से जो हम शुरू से कर रहे थे। फिर दो एक साथ बुनने हैं पत्ते में और फिर क्रोशे से लूप निकाले बिना दूसरी में बुनेंगे। अब देखिए क्रोशे में तीन लूप है, इन्हें हम एक साथ बुनेंगे।
फिर देखिए इसमें हम बुनेंगे फ्रंट पोस्ट से और फिर कुरुसी में लूप रखना है। फिर दूसरी में आपको दो का एक बुनना है। अब देखिए कुरुसी में तीन लूप है, तीन लूप एक साथ तीन का एक बुनेंगे। देखिए इस तरीके से आप पत्ते का घटाई करिए, पर बाकी का डिजाइन में आप जिस तरह का डिजाइन है उसी तरीके से बुनिए। अर्थात आपको पत्ते में घटाई करना है और बाकी का डिजाइन में जिस तरह का आपका बुनाई है उसी तरीके से बुनाई करना है। इसी तरीके से बुनाई करते हुए ये राउंड पूरा करिए। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बुनना है। देखिए ये राउंड मैं पूरी कर चुकी हूँ और ये ऊपर का चेन में मैं स्लिप स्टिच लगा रही हूँ। और फिर देखिए बैक पोस्ट से आपको सिंगल क्रोशे बनाना है। इस तरीके से बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाइए, फिर दो चेन, एक और ये दो। और फिर देखिए ये बैक पोस्ट का दो है, ये हम एक साथ इस तरीके से दो का एक बुनेंगे। और देखिए ये फ्रंट पोस्ट का एक है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। अब फिर देखिए इधर हमारा बैक पोस्ट का तीन है, तीन में हम एक को डबल crochet बनाएंगे बैक पोस्ट से। और फिर देखिए ये दो है, दो में भी एक साथ दो का एक बुनेंगे बैक पोस्ट से। सारी राउंड इसी तरीके से घटाई करना है। और फिर देखिए ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बनाएंगे। आपको भी ये राउंड में इस तरीके से बनाते हुए पूरी करना है। मैं भी ये राउंड पूरी करती हूँ। देखिए ये मेरा लास्ट चेन है, इसमें मैं स्लिप स्टिच कर रही हूँ। और फिर देखिए मैं इसके नीचे से सिंगल crochet बनाऊंगी, सॉरी सिंगल crochet बनाना है। फिर दो चेन, एक और ये दो। अब फिर देखिए बैक पोस्ट से हम इसमें एक है, इसमें हम एक ही बनाएंगे बैक पोस्ट से।
डबल क्रोशे, फिर ये फ्रंट पोस्ट से एक बार डबल क्रोशे। देखिए फिर आपको इसी तरीके से घटाई करना है। फिर इधर देखिए, इधर हमारा दो बैक पोस्ट का है, इसे हम एक साथ दो का एक बुनेंगे बैक पोस्ट से डबल क्रोशे। फिर देखिए फ्रंट पोस्ट का एक है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर इधर दो बैक पोस्ट का है, इसे हम इस तरीके से दो का एक बुनेंगे। फिर ये फ्रंट पोस्ट का है, इसे हम फ्रंट पोस्ट से बुनेंगे। आपको ये राउंड सारी इसी तरीके से बनाना है। मैं भी बनाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये राउंड सकाने के बाद देखिए इसमें मेरा चेन है, चेन के ऊपर वाला चेन में मैं ये स्लिप स्टिच लगा रही हूँ। और फिर देखिए बैक पोस्ट से एक बार सिंगल क्रोशे बनाएंगे बैक पोस्ट से, फिर दो चेन बनाना है, एक और ये दो। और फिर देखिए ये जो हमारा फ्रंट का जो डिजाइन है इसी में हम बनाएंगे और जो बैक का है ये हम बिना बिना छोड़ेंगे। देखिए आपको भी इसी तरीके से बनाना है ये राउंड में। मैं भी इसी तरीके से बनाती हूँ ये राउंड और फिर आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। अब देखिए ये जोड़ाई में आ चुकी हूँ मैं और फिर ये चेन में मैं जोड़ाई करूँगी, जो ऊपर का चेन है इसी में स्लिप स्टिच से मैं जोड़ाई कर रही हूँ शुरू से लेकर अभी तक। फिर बैक पोस्ट से सिंगल क्रोशे बनाएंगे, फिर दो चेन बनाना है, एक और ये दो। और फिर देखिए ये जो फ्रंट का है इसी में हम दो का एक बुनेंगे। अब ये दो, दो का एक, सारी हम इस तरीके से दो का एक बुनेंगे। फ्रंट पोस्ट का देखिए ये दो है और फ्रंट पोस्ट से हम दो का एक बुनाई बुन रहे हैं। इसी तरीके से बुनना है आपको भी। अब देखिए आपको ये चेन है इसी में लेकर आना है और फिर स्लिप स्टिच लगाना है।
देखिए, और फिर आपको इधर एक चेन डालना है। क्या है कि अब हम ये चेन से बुनाई करेंगे, वो भी सिंगल क्रोशे। सिंगल क्रोशे बनाने के लिए एक चेन डालने हैं। देखिए, एक चेन डालने के बाद मैं ये चेन से बना रही हूँ सिंगल क्रोशे। इस तरीके से सारी चेन में आपको भी सिंगल क्रोशे बनाना है। आप भी इसी तरीके से सिंगल क्रोशे बनाते हुए राउंड पूरा करिए। मैं भी इसी तरीके से ये राउंड पूरी करती हूँ। देखिए, आप भी इसी तरीके से बनाए जब तक आपका ये होल आ जाता है cap का ऊपर। अब फिर देखिए, ये हमारा जोड़ाई है, इधर हम जोड़ाई में आ चुकी हैं। अब फिर देखिए, जो इधर हमारा एक चेन है, सिंगल क्रोशे बनाने के लिए हम एक चेन डाल रहे हैं, उधर हम आ चुके हैं। देखिए, आप ये डोरे से भी पहचान कर सकते हैं। अब इसका ऊपर हम फिर स्लिप स्टिच लगाएंगे। अब फिर देखिए, हम अब स्लिप स्टिच से बुनाई करेंगे। सारी चेन में हम स्लिप स्टिच लगाते हुए बुनना है। आप भी इसी तरीके से सारी चेन में स्लिप स्टिच लगाइए। इस तरीके से बनाने के बाद देखिए, जो ऊपर का हिस्सा है आप इसमें पॉपकॉर्न लगाकर सजा सकते हैं। और ये बनने के बाद इस तरह का नज़र आएगा और पहनने में बहुत ही सुंदर नज़र आता है। देखिए, और फिर ये धागा इस तरीके से छुपाएंगे।
आप भी इसी तरीके से बनना है। देखिए इस तरह का नज़र आ रहा है। अब इसको ऊपर आप पॉपकॉर्न लगा सकते हैं। देखिए बनने के बाद इस तरह का नज़र आता है। बहुत ही सुंदर ये cap के डिजाइन। आज मैं आपसे ये सुंदर आसान cap बनाने के तरीके शेयर कर रही थी। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी तक नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आज के लिए विदा होती हूँ, धन्यवाद।